Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ छोले की रेसिपी शेयर करूंगी। ये ये काबुली चने रखे हैं मेरे पास सामने। ये मैंने प्याज कट करके रखा है, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, tezpata, badi ilachi, जीरा, दालचीनी, tomato. इसको मैंने सुबह ही गला लिए थे चने को, तो तब इसको हम कुकर में रखेंगे, दो तीन सीटी ले लेंगे, इसको बॉईल कर लेंगे। इसमें मैंने एक दो आलू भी ऐड कर दिया था, जिससे थोड़ी सी ग्रेवी गाढ़ी रहती है, आलू ऐड कर देते तो। अब मैं इसमें पानी डाल के कुकर को चढ़ा दूँगी। चलते हैं हम थोड़ा सा मसाला पीस लेते हैं। ये दालचीनी, अदरक, इलायची, लहसुन, अदरक, इनका पेस्ट बना लूँगी लौंग इलायची डाल के। इन्हें मैंने पेस्ट बना लिया है। अब मैं चलती हूँ, कढ़ाई रखती हूँ गैस पे, उसमें मैं डालूँगी oil. ये देखिए हमारा पेस्ट बन चुका है। मैं सरसों के तेल में ही सब्ज़ी बनाती हूँ ज़्यादातर। इसमें मैंने डाल दिया tezpata, जीरा, badi ilachi, choti ilachi, लौंग। अब ये प्याज कट करके रखा था और दो तीन हरी मिर्च कट करके इनको डाल दिया। इनको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए फ्राई करने के बाद जो मसाला का पेस्ट हमने बनाया था ना, खड़े गरम मसाले, लहसुन अदरक का, उसका पेस्ट डाल देंगे। उसके बाद ऊपर से सूखे मसाले ऐड कर देंगे। tomato ऐड कर दिया मैंने दो, आधा चम्मच हल्दी, दो चम, एक चम्मच सॉरी लाल मिर्ची, जीरा पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अब इनको हम फ्राई कर लेंगे। मसाले को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद जो बॉयल चना हमारा रखा हुआ है, आलू को थोड़ा सा मैश कर लेंगे, हल्का, ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा रफली मैश करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे। मसाला हमारा फ्राई हो चुका है, तो आलू और चने को डाल के थोड़ा फ्राई कर लेंगे हम। ये देखिए अच्छे से मिला लूँगी मैं। ये हमारा फ्राई हो चुका है अच्छे से। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। जितनी आपको थिकनेस रखनी है आप अपने अंदाज से पानी ऐड कर दीजिएगा। मैं इसको चला लूँगी अच्छे से। अब इसमें थोड़ा chhole masale ऐड कर दूँगी मैं। आप चाहें तो किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हैं। मैं chhole masale ऐड कर दिया है। कसूरी मेथी डाल दी है लास्ट में और धनिया पत्ता। फाइनली हमारी सब्जी बनके हो चुकी है रेडी। I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, subscribe करिए और शेयर करिए। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you watching my video. Bye bye. Thank you.